himlands में गड़बड़ियां कभी भी नहीं खत्म हो सकती। तो अभी के टाइम में himlands के मेन टाइमलाइन में Darinda yes smarty pie and Darinda Ezio भी आ गए हैं, जो कि himlands के लिए एक एक्चुअली खतरा बढ़ते जा रहा है, क्योंकि ये मेन himlands सबसे पावरफुल है, तो सभी के सभी एंटिटीज इसको पाना चाहते हैं। बट अभी एक्चुअली सबके माइंड में ये क्वेश्चन जरूर आया होगा कि Darinda Ezio and Darinda yes smarty pie himlands के मेन टाइमलाइन में नॉर्मल प्लेयर बन जाएंगे या नहीं, क्योंकि इस टाइमलाइन में मदर डेयरी वाला hogalalla एक्चुअली एंटिटी बन गया था, बट वो अपने टाइमलाइन में एक नॉर्मल प्लेयर है। बट यार मेरे हिसाब से Darinda Ezio and Darinda yes smarty pie एक प्लेयर बन जाएंगे, बट उनके पास जो पावरफुल वीपन्स है वो तो हर timeline to timeline same रहने वाली है। अब ये एक्चुअली प्लेयर्स का बिहेवियर क्यों करेंगे, इसका भी बहुत रीजन है, बिकॉज मेन टाइमलाइन में Ezio, dreamboy, yes smarty pie and फलाना, इन सब की आइडेंटिटीज एक्चुअल में प्लेयर की है, तो कोई और इनका डुप्लीकेट आता है तो माइनक्राफ्ट उनको प्लेयर की आइडेंटिटी देगा। एंड कुछ और रीजंस हैं, अगर प्लेयर लॉगिन या लॉग आउट कर रहा है तो उसका नेम लिखकर आता है, बट ऐसा एंटिटीज के साथ नहीं होता है। तो इस पिक्चर में तुम लोग क्लियरली देख पा रहे होगे कि दूसरे टाइमलाइन के Ezio and yes smarty pie के गेम ज्वाइन का मैसेज शो हो रहा है, तो ये दोनों भी himlands के मेन टाइमलाइन में एक्चुअल प्लेयर्स की तरह बिहेव करेंगे, बट वो एक्चुअल में दरिंदे हैं तो दरिंदे रहेंगे, उनका नेचर नहीं चेंज होगा। एंड यार आप लोगों को क्या लगता है कि Darinda yes smarty pie and Darinda ezio 18rip himlands के मेन टाइमलाइन में एंटिटीज रहेंगे या प्लेयर? अपने ओपिनियन कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना।